दोस्तों, ये जो आप Multimeter देख रहे होंगे, ये Multimeter Beginners और इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि ये बहुत ही कम कीमत में मार्केट से मिल जाती है और इसका परफॉर्मेंस भी बहुत ही ज़बरदस्त है। ये मैं पर्सनली इस Multimeter को इस्तेमाल भी कर रहा हूँ और मेरे जैसा बहुत सारे प्रोफेशनल लोग भी इस Multimeter को इस्तेमाल करते हैं। हालांकि मेरे पास चार पांच अलग अलग एक्सपेंसिव भी Multimeter अवेलेबल है और इस तरीके का जो कम कीमत वाला अच्छे परफॉर्मेंस वाला भी Multimeter हमारे पास अवेलेबल है। तो ये भी Multimeter मैं पर्सनली इस्तेमाल करता हूँ। तो आज के इस वीडियो के अंदर इस Multimeter के बारे में आपको टोटल जानकारी दूंगा कि ये Multimeter आपको कहाँ से कितने रुपीज़ में मिलेंगे और ये Multimeter Beginners और इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट के लिए क्यों अच्छा है, सारे जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर आपको देने वाला हूं। तो अगर आप इस Multimeter को बहुत ही कम कीमत के अंदर परचेस करना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे जो रेड बटन दिख रहा है इसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए इस Multimeter के बारे में कुछ अनोखा जानकारी है वो मैं आपको साथ शेयर करता हूँ सबसे पहले, उसके बाद मैं इसका प्राइस के बारे में बात करूँगा। दोस्तों ये रहा हमारा Multimeter जो कि बॉक्स पैकिंग के साथ है। तो सबसे पहले मैं इस Multimeter को बाहर निकाल लूँगा, उसके बाद मैं आपको सबसे पहले एक जानकारी दूंगा जो कि आपको बहुत ही फ़ायदे होंगे जब आप इस टाइप का Multimeter मार्केट से परचेस करने जाओगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास जो वेरिएंट है उसका मॉडल नंबर है यूनिटी कंपनी का UT33D और, और एक Multimeter मिलता है UT33D plus, जो कि वो भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन ये भी काफ़ी अच्छा है। बहुत सारे लोगों को कहना है कि जो UT33D plus है इससे अच्छा वो वाला है, लेकिन मेरे हिसाब से जो मैंने इस्तेमाल करा हूँ दोनों Multimeter को, तो इससे अच्छा Multimeter मुझे वो नहीं लगा है, इसीलिए मैं आप लोगों को इसी Multimeter को रिकमेंड करता हूँ। और ये जो दोस्तों Multimeter है मार्केट में जो है इसका कॉपी वर्जन बहुत सारे मिल जाती है जो कि आपको 300-400 रुपीज़ देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको जब Multimeter परचेस करना है तो आपको ओरिजिनल वाला ही परचेस करना है। तो इस Multimeter के साथ आपको एक यूज़र गाइड मिल जाती है जो कि इस Multimeter को ऑपरेट करने के लिए और इसका जितने भी फंक्शंस है सारे फंक्शंस इसके अंदर दिया हुआ है। तो इस Multimeter को इस्तेमाल करने से पहले इसके अंदर कुछ जो चीज़ें दिया हुआ है इसके बारे में जान लीजिए। इसके जरिए आप एसी डीसी वोल्टेज माप सकते हो, करंट माप सकते हो, अर्थिंग ग्राउंड माप सकते हो, डबल इंसुलेटेड किया हुआ है, लो बैटरी इंडिकेशन दिया हुआ है, डायोड माप सकते हो, फ्यूज कंटिन्यूटी और सेफ्टी के कुछ जो है चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि एक बेसिक Multimeter के अंदर जो भी चीज़ देखने को मिलता है सारे फीचर्स इसके अंदर दिया हुआ है। और ख़ास बात यह है कि दोस्तों इसके अंदर से जब नया परचेस करोगे इस Multimeter तो जो बैटरी है इसके साथ ही मिलता है, जो कि आप मैंने इसको बॉक्स के अंदर से निकाला हूं, जो कि पहली बार इसको ऑन करूंगा तो देखिए इसके अंदर सेल डाला हुआ है। तो मेरे पास ये जो Multimeter है लगभग डेढ़ दो साल से मैं इस्तेमाल कर रहा हूं और इससे पहले भी मैंने इसी Multimeter को इस्तेमाल करा था बहुत दिन पहले, पाँच छः साल पहले, तो वो एक एक ख़राब हो गया था बहुत दिन चलाने के बाद। तो फिर से मैं इसको एक नया इस्तेमाल कर रहा हूँ मैंने पर्सनल काम के लिए। ये वाला देखिए, ये वाला पर्सनली मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, लगभग मैंने इसको पंद्रह बीस दिन हुआ है इसको बाहर निकालना और ये भी काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और मेरे पास हालांकि इससे भी बहुत सारे एक्सपेंसिव Multimeter है, लेकिन तो जब मैं कोई कंटिन्यूटी रेंज का कोई काम करता हूं तो तब मैं इसको इस्तेमाल करता हूं, और जब मैं चीप लेवल का रिपेयरिंग का काम करता हूं तो उस समय मैं जो ज़्यादा कीमत वाला जो Multimeter है उसके ज़रिए मेजरमेंट करता हूं। लेकिन दोस्तों आप बात कर लेते हैं कि ये जो Multimeter है आपको कैसे पहचान पाओगे कि ये हमारा ओरिजिनल Multimeter है या डुप्लीकेट Multimeter या कॉपी वाला Multimeter है। तो देखिए जो भी ओरिजिनल यूनिटी का Multimeter होंगे उसके पीछे क्यूआर कोड लगे होते हैं, जो कॉपी वाले होते हैं उसके अंदर क्यूआर कोड नहीं लगा होता है। तो ये दोस्तों पहला आपको जो चीज़ देखने को मिल जाएंगे ओरिजिनल Multimeter के अंदर। उसके बाद ओरिजिनल Multimeter के अंदर आपको जो बैटरी सेल है वो पहले से ही डाला हुआ देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ जो बॉक्स आपको मिलेंगे, बॉक्स के पीछे भी एक आपको स्टिकर देखने को मिलेंगे जो कि क्यूआर कोड, और ये क्यूआर कोड और Multimeter के पीछे जो क्यूआर कोड मतलब लगा होता है दोनों सेम टू सेम आपको देखने को मिलेंगे। तो ये दूसरा पॉइंट है दोस्तों एक अच्छा और ओरिजिनल Multimeter को पहचान करने का। तो यहाँ पे हमने जान लिए कि ओरिजिनल Multimeter और कॉपी Multimeter हमें कैसे पता चलेगा। उसके बाद हम कुछ फीचर्स इसके अंदर दिया हुआ है इसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। यहाँ पे देखिए इस Multimeter के अंदर जो मैनुअल स्विचेस दिया हुआ है आपको मेजरमेंट करने के लिए, तो यहाँ पे सबसे पहले ऑफ है, ऑफ के सामने जब भी इस नॉब को रखोगे तो हमारा Multimeter ऑफ कंडीशन में रहेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो 200 एम लिखा हुआ है और 2000 एम लिखा हुआ है और कुड़ी 20 लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ कि हमने अगर डीसी वोल्टेज मेजरमेंट करना है तो अगर आपको मिली वोल्ट मेजरमेंट करना है, यहाँ पे 200 मिली वोल्ट, यहाँ पे 2000 मिली वोल्ट, यहाँ पे 20 मिली वोल्ट, और आपको अगर वोल्टेज मेजरमेंट करना है तो यहाँ पे देखिए 20 वोल्ट और यहाँ पे 500 वोल्ट। यानी कि इसका मतलब ये हुआ है कि आप इस Multimeter के ज़रिए 500 वोल्ट तक मेजरमेंट कर सकते हो डीसी वोल्टेज। उसके बाद यहाँ पे एसी वोल्टेज मेजरमेंट करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे एसी वोल्टेज के लिए आप 500 मैक्सिमम 500 वोल्टेज तक इसके अंदर एसी मेजरमेंट कर सकते हो। उसके बाद अगर आपको 500 और 200 वोल्ट मेजरमेंट करना है तो आप जो है यहाँ पे दो जगह पे सेट करके रख सकते हो। हालांकि दोस्तों बहुत सारे जो ऑटो Multimeter होता है उसमें अंदर क्या होता है कि जो वोल्टेज मेजरमेंट करने का जो जगह है वो एक ही दिया रहता है और इसके अंदर बहुत सारे दिया हुआ है। इसका मतलब यही है क्योंकि ये हमारा मैनुअल Multimeter है इसीलिए बहुत सारे ऑप्शन आपको दिया गया है। आपको अगर 20 वोल्टेज से कम वोल्टेज मापना है तो आपको यहाँ पे सेट करना होगा। अगर आपको 20 वोल्ट से ज़्यादा और 200 वोल्ट से कम मेजरमेंट करना है तो आपको यहाँ पे सेट करना होगा। अगर आपको 200 वोल्ट से ज़्यादा और 500 वोल्ट से कम डीसी वोल्टेज मेजरमेंट करना है तो आपको यहाँ पे सेट करना होगा। तो इसी प्रकार के सभी जगह पे हमारा जो ऑप्शन दिया गया है आपके हिसाब से आप सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखिए दो चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है, एक तो डायोड और एक कंटिन्यूटी, जो कि हमारा सबसे ज़्यादा रिपेयरिंग फील्ड में इस्तेमाल होती है, ये कंटिन्यूटी रेंज। तो इसके अंदर किस तरीके से आवाज़ निकलेगा कंटिन्यूटी रेंज पर सेट करने के बाद, ये भी मैं आपको सुनाऊंगा। उससे पहले मैं यहाँ पे और भी जो कुछ दिया हुआ है ये आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शन दिया गया है। रेजिस्टेंस यानी कि ओहम मेजरमेंट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। आप मैक्सिमम इस Multimeter के ज़रिए 200 मेग ओहम तक रेजिस्टेंस को मेजरमेंट कर सकते हो। 200 मेग ओहम बहुत ही ज़्यादा होते हैं दोस्तों। हालांकि हमारे जो सर्किट होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर तो ज़्यादातर वन मेग ओहम के नीचे ही रेजिस्टेंस को इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसके ज़रिए आप 200 मेग ओहम तक रेजिस्टेंस को मेजरमेंट कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है इसके अंदर। उसके बाद इस Multimeter के अंदर आपको यहाँ पे जो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जो कि माइक्रो का, म्यू का जो सिंबल आपको देखने को मिल रहा है, तो ये जो सारे ऑप्शन है ये एम्पियर मेजरमेंट करने के लिए दिया हुआ है। और इस Multimeter के जरिए आप डीसी एम्पियर ही मेजरमेंट कर सकते हो। मैक्सिमम आप 10 एम्पियर तक डीसी करंट को मेजरमेंट कर सकते हो। तो टोटल दोस्तों 5-6 जो चीज़ें हैं इस Multimeter के जरिए आप मेजरमेंट कर सकते हो, जो कि बहुत ही परफेक्टली काम करता है। मैं पर्सनली इस Multimeter को इस्तेमाल करता हूँ। और दोस्तों खास बात इस Multimeter का ये है कि इसके अंदर आपको बैकलाइट भी देखने को मिल जाती है। ये आप स्विच देख रहे होंगे, इस स्विच को प्रेस करने के बाद इसका डिस्प्ले के पास में एक लाइट लगा हुआ है, तो वो लाइट जल जाती है, जो कि आपको रात में देखने के लिए बहुत ही मदद करती है। उसके बाद और एक चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है, कोई भी डेटा आप इसके ज़रिए मेजरमेंट कर रहे हो, उस डेटा को अगर आपको होल्ड करके रखना है, उस सिचुएशन में आप जो है सो होल्ड बटन को प्रेस करते हुए आप अपने जो वैल्यू है उस वैल्यू को आप होल्ड करके रख सकते हो। मैक्सिमम जो भी वोल्टेज होंगे आपको यहाँ पे दिखा देगा। तो चलिए अब मैं इस Multimeter का जो कंटिन्यूटी रेंज का जो साउंड है वो साउंड को भी एक बार सुना देता हूँ, ताकि आप लोगों को लगे कि हमारा ये Multimeter वाकई में काम के लायक है। और मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ कि हमारे इस चैनल पर वही चीज़ आपको देखने को मिलेंगे जो चीज़ मैं पर्सनल इस्तेमाल करता हूँ, और पर्सनल इस्तेमाल करने के बाद जब मुझे वो चीज़ अच्छे लगता है तभी मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ इस वीडियो के ज़रिए। और मैं आपको ये भी बताता हूँ कि आपको इसका जो सबसे बेस्ट और सबसे कम कीमत में कहाँ से मिलेंगे। तो चलिए आप इसका जो कंटिन्यूटी रेंज है इसको आपको मेजरमेंट करके दिखाता हूँ। इसके लिए हमें इस जो नॉब है इस नॉब को हमारे कंटिन्यूटी रेंज पर रखना होगा, और उसके बाद मैं इन दोनों प्रॉब को टच करूँगा। इसका आवाज़ आप देखिए कैसा है। तो इसका आवाज़ की अगर बात करें तो आवाज़ भी सही है और लाउड भी काफ़ी है। तो जब आप इसका Multimeter को किसी भी रिपेयरिंग पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करोगे या आप इसको स्टडी पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करोगे तो उस समय आपको काफ़ी मदद करेंगे। तो लास्ट में आपको ये जो होल्ड बटन यहाँ पे दिया गया है, ये होल्ड बटन कैसे काम करता है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके लिए मेरे पास एक बैटरी है जो कि 12 वोल्ट का बैटरी है। तो मैं क्या करता हूँ, इस 12 वोल्ट बैटरी के साथ ये जो दो प्रोब है, इन दोनों प्रोब को मैं टच करता हूँ। उससे पहले मैंने इस Multimeter को 20 वोल्ट पर सेट करके रखा हूँ, क्योंकि इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो 12 वोल्ट है और 20 वोल्ट से कम है, इसलिए मैंने 20 वोल्ट पर सेट करके रखा हूँ, जो कि डीसी वोल्ट है। तो अब मैं इसको यहाँ पे टच करता हूँ और टच करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो 12.59 और 12.60 वोल्टेज दिखा रहा है। तो अब अगर आपको इस वैल्यू को सेट करके या आपको होल्ड करके रखना है तो सिंपली आप इसको प्रेस करिए, उसके बाद आप इस प्रोब को हटा लीजिए, तो आपको ये जो वोल्टेज है और इसका जो वैल्यू है आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो यही काम है दोस्तों इस होल्ड बटन का, जो कि हमें काफ़ी मदद करती है जब आप कोई भी कैलकुलेशन का काम करता हूँ या कोई रिपेयरिंग का काम करता हूँ उस दौरान। तो आप बात कर लेते हैं कि ये Multimeter आपको मिलेंगे कहाँ से। देखिए दोस्तों, ये टोटली डिपेंड करेगा कि आप इस Multimeter को कहाँ से ले रहे हो। अगर आप लोकल मार्केट से लोगे तो आपको ये Multimeter लगभग 600 से 700 रुपीज़ के अंदर मिल जाएंगे। और अगर आप ऑनलाइन परचेस करोगे कोई अमेजोन या फ्लिपकार्ट पर तो आपको 800 से 900 रुपीज़ के अंदर मिलेंगे, जो कि ओरिजिनल वाला है। और सेम टू सेम Multimeter आपको कॉपी वाला भी मिल जाएंगे, जो कि फ्लिपकार्ट पर साढ़े तीन सौ रुपीज़ के अंदर मिल रहा है। मैंने चेक करा था इस वीडियो को बनाने से पहले। और अगर आप इसका ओरिजिनल वर्जन परचेस करने जाओगे अमेजोन या फ्लिपकार्ट से तो आपको लगभग 800 से 900 रुपीज़ लगेंगे। लेकिन अगर आप हमारे ऑनलाइन स्टोर से इसको परचेस करोगे तो आपको लगभग 600 से 700 रुपीज़ के अंदर आपको ये Multimeter मिल जाएंगे। चाहे आप इंडिया में कहीं पे रहो, अगर आप हमारे स्टोर से ऑर्डर प्लेस करोगे तो सभी जगह का जो ये प्राइस है बिल्कुल सेम ही है, 600 से 700 रुपीज़ के अंदर आपको मिल जाएंगे। और अगर आप हमारे दुकान पर यानी कि जो फिजिकल शॉप है यहाँ पे अगर आपको आने के बाद इसको लेना चाहते हो तो आपको उससे भी कम कीमत के अंदर मिल जाएंगे। तो अब आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप इस Multimeter को कहाँ से लोगे। आप अमेजोन से भी ले सकते हो, फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हो, आप अपने नज़दीकी इलेक्ट्रॉनिक्स दुकान से भी ले सकते हो और उसके बाद हमारे ऑनलाइन स्टोर से भी ले सकते हो। और मैं आप लोगों को इस वीडियो के जरिए यही बताना चाह रहा था कि इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड के अंदर जो लोग नया नया आ रहे हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जो लोग पढ़ाई कर रहे हो उसके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट यही एक Multimeter है, जो कि इससे कम कीमत के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको इस Multimeter के बारे में सारे जानकारी मिल चुका होगा। अगर आपको इस Multimeter को परचेस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप इस Multimeter को परचेस कर सकते हो और आप अपने इलेक्ट्रॉनिक्स काम को और भी अनोखा तरीके से और एक्यूरेट तरीके से कर सकते हो। मैं तो कहूँगा जो लोग नया नया इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में आया है और इलेक्ट्रॉनिक्स स्टूडेंट है उनके लिए तो ये Multimeter सबसे अच्छा है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में अगर देखना चाहते हो तो हमारे साथ जुड़े रहिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए उसे ऑल the best.